आप सभी का परफॉर्मेंस कल मुझे बहुत ही अच्छा लगा कल का वीडियो में। आज हम देखेंगे बाल मनोविज्ञान के 40 प्रश्न। ठीक है, कल हमने देखा था 40 प्रश्न जिनमें आप सभी का बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मिला है। वीडियो में अच्छा कमेंट बॉक्स में सभी लोगों ने आंसर दिया है। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं पार्ट फाइव वीडियो। पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर वीडियो तक हमने कल के क्लासेस में देख चुके हैं। आज आपका रहने वाला पार्ट फाइव। अगर आने वाला वीडियो में आपका परफॉर्मेंस अच्छा लगता है तो हम पार्ट सिक्स वीडियो लेकर आएंगे। ठीक है, तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। अगर जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से जाइएगा हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि अधिक स्टूडेंट के पास यह वीडियो पहुंच सके। चलिए ज़्यादा ना बातें करते हुए क्लास स्टार्ट करते हैं। किशोरावस्था प्रारंभ होती है, जो किशोरावस्था आपका प्रारंभ होती है दस वर्ष की आयु में, सोलह वर्ष की आयु में, बारह वर्ष की आयु में या अट्ठारह वर्ष की आयु में। तो जो किशोरावस्था होती है वो आपका बारह वर्ष की आयु में प्रारंभ होती है। चलिए नेक्स्ट है आपका पूर्णतः प्रकाश कार्यशील व्यक्ति का संप्रदाय किसने दिया है? तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, कार्ल रोजर्स ने। बिल्कुल सही है दोस्तों। देखिए अगर कल के क्लास आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया, जाके join कर लीजिएगा। साथ ही अगर आप WhatsApp group पर जुड़ना चाहते हैं, बाकी का पीडीएफ पाना चाहते हैं या फिर किसी भी जानकारी चाहना हैं तो आप डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में जाके इस WhatsApp group पर जुड़ जाइएगा। बाकी का और भी वीडियो है वहाँ पर प्लेलिस्ट के माध्यम से पूरा करा दिया हूँ। हॉस्टल वार्डन में दस नंबर मनोवैज्ञानिक से प्रश्न पूछा जा रहा है। लेबर इंस्पेक्टर में चौंतीस पदों पर भर्ती विज्ञापन जारी किया गया, उसका एग्ज़ाम है आपका अट्ठारह जून को होगा। ठीक है, तो जो लोग लेबर इंस्पेक्टर की भी तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल वीडियो को SUBSCRIBE और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से किसने बच्चों में वस्तु स्थायित्व के विकास को समझने में सहायता की है? देखिए वस्तु के स्थायित्व के विकास को समझने में सहायता की है। Answer A पियाजे, answer B Festinger, option C Erikson और ऑप्शन डी बेलॉक। तो इसका आंसर ए हो जाएगा पियाजे। ठीक है, फटाफट कमेंट करना स्टार्ट करें कमेंट बॉक्स में ना। मेरे क्वेश्चन पढ़ने से आप पहले लोगों का आंसर आ जाना चाहिए, गलत होता है कोई दिक्कत नहीं, हम आपको बताएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य बच्चे के साथ, ठीक है, सूर्य बच्चे के साथ साथ चलता है। ठीक है, मान लीजिए सूर्य जो है बच्चे के साथ साथ चलता है, उसके मुड़ने का अनुकरण करता है और बच्चे की बात सुनता है। यह कथन बालक के किस लक्षण की ओर इंगित करता है?
परम केंद्रीयता, केंद्रीयता, संजीव चिंतन या वस्तु स्थायित्व। आप लोग सभी के लिए क्वेश्चन दिया हूं मैं, इन चारों में से एक ऑप्शन आएगा। आप सभी कमेंट करके बताइएगा, जितने भी जुड़ चुके हैं यहाँ पर मेरे चैनल पर, वो कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। फटाफट कमेंट करके बताइएगा। स्टूडेंट जितने भी यहाँ पर स्टूडेंट जुड़ चुके हैं हमारे चैनल पर, जो लोग क्लास कंटिन्यू कर रहे हैं डेली क्लास, वो यहाँ पर आंसर बताइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में, किसने दावा किया है सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात से होते हैं? B F Skinner, Albert Bandura, Noam Chomsky, E C Tolman. मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि वीडियो आपको परफॉर्मेंस कैसा लग रहा है मेरा, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। ठीक है, पार्ट सिक्स वीडियो अगर चाहिए आपको तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि सर यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है, आप पार्ट सिक्स वीडियो लेकर ज़रूर आएँ। ठीक है, आपका कौन सा क्लास चल रहा है? पार्ट फाइव वीडियो। ठीक है, वीडियो आपको कैसा लगता है नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। यह वीडियो आपको पसंद आता है, वीडियो अच्छा खासा चला जाता है तो पार्ट सिक्स वीडियो लेकर ज़रूर आऊँगा मैं। ठीक है, और साथ ही मैं आप सभी को एक और बात कहना चाहूँगा कि जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं उनमें chhattisgarh की क्लास स्टार्ट हो चुकी है और कंप्यूटर की क्लास भी स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, लेबर इंस्पेक्टर के सभी क्लास कराया जा रहा है। मैथ्स का क्लास कल शाम पाँच बजे से स्टार्टिंग हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ से फिर से क्लास स्टार्ट करते हैं। फ्रायड के अनुसार निम्न में से कौन सी विकास अवस्था में बच्चे ध्यान जनांगों की तरफ जाता है? तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, मुखीय, गुदीय, लैंगिक या प्रसूति। तो इसका आंसर बिल्कुल सी हो जाएगा, लैंगिक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बच्चों के हेतु वेस्लर बुद्धिमापी में निष्कासित होता है? तो चलिए इसका आंसर फटाफट दीजिएगा। आंसर ए अंकगणितीय, आंसर बी सादृश्यता यानी कि समानता, आंसर डी शाब्दिक तर्क या ऑप्शन डी चित्रपूर्ति। देखिए दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो पर इंटरेस्टेड हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको परफॉर्मेंस अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। ठीक है, जल्दी से जितने भी बच्चे एक बार जुड़ चुके हैं, स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, यहाँ पर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को शेयर करना ना भूलें ना। जितने भी आप सभी तैयारी कर रहे हैं, अपने दोस्त को, फ्रेंड्स को, जितने भी भाई बहन हैं, सभी को इस वीडियो को शेयर करें ताकि वह इस वीडियो का लाभ ले सके। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं बाल मनोविज्ञान का कौन सा सिद्धांत प्रारंभ में चार से पाँच वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। तो चलिए आप लोग बताइएगा। आंसर ए मनोविश्लेषणात्मक, ऑप्शन बी व्यवहारात्मक, ऑप्शन सी क्रांतिक अवस्था समूह या ऑप्शन डी संज्ञात्मक। बिल्कुल आप सभी का आंसर बिल्कुल नाइन्टी परसेंट सभी का आंसर सही आ रहा है।
मनोविश्लेषणात्मक, यानी कि 90% सही आंसर दिए हैं आप सभी के लिए। आप सभी के लिए वेरी गुड, आप सभी के लिए एक वेरी गुड बनता है। इसके बाद देखेंगे a biographical sketch of infant किसने लिखी है, फटाफट कमेंट करके बताइएगा। प्रियर, सीन, डार्विन, स्टर्न। तो इसका आंसर बिल्कुल सी हो जाएगा, डार्विन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानवीकृत मानकीकृत परीक्षण का अर्थ होता है। तो इसका अर्थ विश्वसनीय, वैधता, मानक या उपरोक्त सभी। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा इसका आंसर क्या होगा। जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं एक बार, या स्टूडेंट जो भी हो यहाँ पर जुड़ चुके हो, कमेंट कीजिएगा फटाफट इसका आंसर क्या होगा। चलिए मैं आपको 30 सेकंड फिर से समय दे दिया जा रहा है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। एक बार फिर से मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि वीडियो का परफॉर्मेंस कैसा लग रहा है। वीडियो का परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक स्टूडेंट इस वीडियो का लाभ ले सके। ठीक है, चलिए तो सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है डी, क्योंकि विश्वसनीयता, वैधता और मानक ये आपका मानकीकृत परीक्षण का अर्थ होता है। वेरी गुड दोस्तों, मेरा नाम है रुपेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। अगर आप VYAPAM की तैयारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इंटरेस्टेड वीडियो हम सभी के लिए देखते हैं कि यहाँ पर जो कंप्यूटर की क्लास होती है जिसमें आपको 50 नंबर लाना होता है, उसी प्रकार LABOUR INSPECTOR में 20 नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। तो आपका बेनिफिट क्या है पता है आपको? बेनिफिट यह है कि मैं विगत वर्षों से क्वेश्चन लेकर आता हूँ जो कि सिलेक्टेड क्वेश्चन रहता है ना। मैं डेली क्लास करा रहा हूँ। टाइमिंग में एक बार आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, टाइमिंग आपका शाम साढ़े सात से, ठीक है, साढ़े सात से स्टार्टिंग रहता है साढ़े नौ के बीच तक, ठीक है। ये जो रिकॉर्डेड क्लास है ना अभी बिल्कुल अपलोड किया जा रहा है। देखिए लाइव क्लास के लिए मेरे पास टाइम नहीं, क्योंकि दिन में यानी कि वन डे मैं 4 क्लास अपलोड किया जा रहा है, यानी कि बहुत सारे मेरा ऊर्जा ख़त्म हो पाता है, ठीक है। और मेरे लिए भी टाइम नहीं बचता, क्या है कि इधर उधर मेरा भी काम रहता है, है ना, इसीलिए मैं डेली क्लास ले रहा हूँ चार चार वीडियो, यानी कि 4 क्लास एक दिन में 4 क्लास मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें आप सभी के लिए मेहनत छुपा है मेरा। तो आप लोग वीडियो को पसंद करते हो तो वीडियो को जितना हो सके लाइक कीजिएगा, ठीक है। चलिए, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? तो इसका answer Carlsonic, option B पियाजे, option C Skinner, option D Hurlock. देखिए इतना मैं मेहनत करने के बाद यह वीडियो लेकर आया हूँ जो कि सिलेक्टेड क्वेश्चन है ना, जो बार बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। चाहे आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो उसके लिए तो काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस वीडियो है। बिल्कुल आंसर सी होगा, वेरी गुड।
व्यक्तित्व विकास की अवस्था है, व्यक्तित्व विकास की अवस्था कौन सा होगा? ऑप्शन ए अधिगम एवं बुद्धि, ऑप्शन बी व्यक्तित्व वृत्त अध्ययन, ऑप्शन सी उपचारात्मक अध्ययन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, अधिगम एवं बुद्धि। कितने लोगों का आंसर आ रहा है आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा ना, यहाँ पर चुपचाप ना बैठे रहिएगा। आप सभी को मैं तैयारी कर रहा हूँ इतना मेहनत से, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। मुझे कल का वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया हो, उन सभी के लिए बस दिल से धन्यवाद। चलिए हाँ, और भी वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, या फिर प्लेलिस्ट के माध्यम से पूरा कंप्लीट कोर्स करा दिया हूँ, जाके आप जुड़ जाइएगा। चलिए इसका आंसर क्या होगा, विकास में बुद्धि से तात्पर्य क्या होता है, कमेंट करके बताइए फटाफट। तो इसका आंसर आपका देखिए यहाँ पर कमेंट ना करें रुपेन, यहाँ पर व्हाट्सएप ग्रुप में आप जुड़ जाइएगा, उसमें आप पूछ सकते हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में यहाँ आप आंसर पूछ सकते हैं, ठीक है। लेकिन वहाँ डायरेक्ट व्हाट्सएप ग्रुप से मुझे अभी मैसेज ना करो, वरना मैं ब्लॉक कर दूँगा, ताकि आप मैसेज ना कर पाओ, ठीक है। विकास में बुद्धि से तात्पर्य है ज्ञान में वृद्धि, संवेग में वृद्धि, वजन में वृद्धि, आकार सोच समझ कौशल में वृद्धि। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर सभी लोगों को डिस्टर्ब होता है क्योंकि बार बार आप लोग मैसेज करते हो। चलिए तनाव और क्रोध की अवस्था है, तो तनाव और क्रोध की अवस्था पर किशोरावस्था है, जो कि कितने वर्षों से स्टार्ट होता है आप लोग कमेंट करके बताइए। बारह वर्ष से स्टार्ट होता है, सोलह वर्ष से स्टार्ट होता है, ये चौदह वर्ष से स्टार्ट होता है। आप सभी लोग कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। शैशव अवस्था कितने वर्षों से प्रारंभ होता है कमेंट करके बताएं। बाल्यावस्था कितने वर्ष से प्रारंभ होता है, वृद्धावस्था कितने वर्ष से प्रारंभ होता है, सभी का आप लोग आंसर इस कमेंट बॉक्स में जरूर दें। बालक का विकास परिणाम है, तो बालक का जो विकास परिणाम है क्या है? वंशानुक्रम, वातावरण, वंशानुक्रम व वातावरण की अंतःक्रिया, या फिर आर्थिक कारकों का कारण। तो इसका आंसर आप सभी ने दिया है सी। मेरा ऊर्जा बहुत ज़्यादा ख़त्म हो चुका है दोस्त, यहाँ पर क्या चार चार क्लास लेना पड़ता है, है ना, तैंतीस मिनट का, यानी कि आधा आधा घंटा का समय लेना पड़ता है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा ख़त्म हो जाता है मेरा। आप सभी के लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, तो वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और डेली क्लास करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बने रहिएगा।
शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायु मंडल। डायरेक्ट आपको मैं आंसर बताते चलता हूँ, ठीक है। श्याम पट्ट लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो देखिए इसका आंसर मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। जो श्याम पट्टा होता है, मान लीजिएगा ये हमारा एक ब्लैक बोर्ड है, इसमें हम कुछ लिखते हैं, ठीक है, व्हाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड जो भी हो, उसमें हम लिखते हैं तो उसमें क्या होना चाहिए? अच्छी लिखावट, लेखन में स्पष्टता, बड़े अक्षरों में लिखना है छोटे अक्षरों में लिखना, अच्छी लिखावट होनी चाहिए। या फिर जैसे कि मैं आप सभी को स्क्रीन पर अच्छे से लिखावट के तौर पर आपको समझा रहा हूँ ये, या फिर लेखन की स्पष्टता होना चाहिए, या फिर बड़े बड़े अक्षर होने चाहिए। ऐसे ऐसे कोई थोड़ी नहीं लिखेगा बड़े बड़े अक्षर में, या छोटे छोटे अक्षर में ऐसे थोड़ी नहीं लिखेगा। हाँ, अच्छी लिखावट आनी आपको समझ में आना चाहिए। जैसे कि मैं ये लिख रहा हूँ ए, तो ये क्या है, एक अच्छी लिखावट है जिससे आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा, ए होगा। शरीर के आकार में वृद्धि होती है, किसमें होती है? शारीरिक और गंतव्य के विकास में, ठीक है। मैं बार बार कह रहा हूँ, जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं उसमें मनोविज्ञान का दस नंबर न्यू पैटर्न जोड़ा गया है, ठीक है। उसी प्रकार लेबर इंस्पेक्टर में श्रम विभाग से, ठीक है, श्रम विभाग से पंद्रह नंबर ऐड किया गया, यानी कि दो हज़ार चौदह और सोलह में जो एग्ज़ाम हुआ था हॉस्टल वार्डन का, उनसे बिल्कुल अलग सिलेबस है अभी, है ना। हम्म। चलिए, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार, किसके अनुसार? पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था। दोस्तों मेरा ऊर्जा बहुत ही ज़्यादा खत्म हो चुका है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था है, क्या आएगा आप लोग कमेंट करके बताओ। जन्म से दो वर्ष, दो से सात वर्ष, सात से ग्यारह या ग्यारह से सोलह, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा ना। पियाजे के संज्ञानात्मक अनुसार ये आपका आंसर होगा जीरो से दो वर्ष, ठीक है, ये नहीं है ना, ये गलत है। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है आप लोग बताइएगा। लड़के के अधिक बुद्धिमान होते हैं, लड़कियां अधिक बुद्धिमान होती हैं? नहीं, बुद्धि का लिंग से संबंध नहीं है, ये बिल्कुल सही है। चलिए इसको छोड़ दीजिएगा, ये वाला देखते हैं क्वेश्चन। बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग कौन सा है? उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ाना जरूरी है या फिर शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार? यानी कि मैं आप सभी को समझाना चाहूँगा कि देखिए बच्चों में नैतिकता की स्थापना के, जैसे कि आप सभी के में, जैसे मेरा, मेरा ले लीजिएगा उदाहरण, मेरा और आपका, मेरा और आप लोगों के बीच में क्या संबंध होना चाहिए? तो ये आपका स्नेह संबंध होना चाहिए, ठीक है, स्नेह, ठीक है। तो जैसे कि आदर्श रूप में संबंध होना चाहिए, ठीक है। आप जैसे मेरे विद्यार्थी हो तो उसमें आदर्श होना जरूरी है। तो आपसे कौन सा हो जाएगा? शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार, ठीक है। एक बार आप सभी से कहना चाहूँगा मेरा परफॉर्मेंस कैसा लग रहा है। आप सभी का परफॉर्मेंस मुझे बहुत ही पसंद आया है। आप सभी लाइक किए हैं, कमेंट बॉक्स में अच्छे सभी आंसर दे रहे हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। और आप सभी मेरा परफॉर्मेंस बताइए कि मेरा वीडियो आप सभी को पसंद आया कि नहीं आया। पसंद आता है तो हम नेक्स्ट क्लास लेकर आएंगे, ठीक है, पार्ट सिक्स वीडियो है ना। चलिए पार्ट फाइव वीडियो में अच्छा खासा कमेंट चला जाता है, लाइक चला जाता है, तो आप सभी डेली क्लास करते रहिएगा, ठीक है। शिक्षा में फ्रोबल का महत्व योगदान खाली स्थान का विकास था। देखिए जो फ्रोबल होता है आपका किंडरगार्टन का होता है, हमेशा याद रखना, ठीक है। और कंप्यूटर की क्लास मैंने करा चुका हूँ, ठीक है, कंप्यूटर की क्लास करा चुका हूँ, जाइए जाके आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर, ठीक है। इसका क्या आएगा? सहयोग की भावना, ये तो मैं बता दिया हूँ, ये तो पिछले कक्षाओं में। शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? तो देखिए शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है आजीविका का कमाना, बिल्कुल गलत। बच्चे का सर्वांगीण विकास, बच्चे का सर्वांगीण विकास जो कि 2009 में स्टार्टिंग किया गया था, ठीक है, 2009 में इसको स्टार्टिंग किया था, सर्वांगीण विकास की जो कार्यक्रम था उसको, है ना। इसको भी छोड़ दीजिएगा। चलिए यहाँ से लेते हैं। भारत सरकार की कंप्यूटर आधारित अधिगम की प्रक्रियाएं माध्यम से छात्रों को सिखाने के लिए आईटी स्कूल, ठीक है, ये आपका आईटी स्कूल है, उसमें योजना शुरू किया गया था कब? 2004 में। कब शुरू किया था? 2004 में। मेरा जो लिखावट है बिल्कुल आप सभी को क्लियर हो रहा है क्या? बिल्कुल सही है। 6 से 14 वर्ष के बीच के आयु के बच्चों में, देखिए ध्यान से सुनना ना, 6 से 14 वर्ष के बीच के आयु के बच्चों में कितने से कितने बच्चे? 6 से 14 वर्ष, बिल्कुल क्लियर हो रहा है क्या मेरा लिखावट? 6 से 14 वर्ष के बीच के आयु के बच्चों को एक मौलिक अधिकार के रूप में मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए सर्व शिक्षा अभियान, सबसे इम्पोर्टेंट क्या है पता है आपको? याद रखना, सर्व शिक्षा अभियान 2001 में लागू किया गया था। कब लागू किया था? 2001 में लागू किया गया था। दोस्तों मेरा ऊर्जा बहुत ज़्यादा खत्म हो चुका है, एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं ना। चलिए, स्तरीय यानी कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षक शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम ढांचा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा निकाला गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, ठीक है, याद रखना उन्नीस सौ अंठानवे में। मैं फिर से कहना चाहूँगा, आपको क्लियर समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को एक से दो बार वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। एक बार में समझ नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। और सबसे पहले बात यह है, आप याद रखना, जो लोग वीडियो को सब्सक्राइब किए हैं उन्हीं को मैं नोटिफिकेशन भेज रहा हूँ ना, और बिल्कुल फ्री क्लासेस है, मतलब निःशुल्क के साथ, ठीक है। आप अपने दोस्तों से शेयर कर सकते हैं वीडियो। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर इसका कल क्लासेस देखेंगे, इसके बाद का क्वेश्चन, ठीक है। ये वाला जो क्वेश्चन दिख रहा है हम कल क्लासेस करेंगे पार्ट सिक्स में, ठीक है, पार्ट सिक्स में देखेंगे। आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा है तभी हम सिक्स वीडियो लेकर आएंगे, अन्यथा हम नहीं लाएंगे, हम पहले बता रहे हैं आप लोग को। निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण प्रभाव शिक्षक का प्रभावी कर्ता निर्भर करती है? तो शिक्षक के विषय के समझ में, ठीक है। देखिए दोस्तों, मैं आप सभी को कह रहा हूँ, दोस्तों या फिर स्टूडेंट जो भी हमारे हैं उन सभी से कहना चाहूँगा, अगर वीडियो में मेरा परफॉर्मेंस आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है तो हम पार्ट सिक्स वीडियो लेकर आएंगे, है ना। तो हम देख रहे हैं इस वीडियो में, आज हम देख लेते हैं कि आप सभी का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, फिर हम पार्ट सिक्स वीडियो लेकर ज़रूर आएंगे, ठीक है। आप सभी ने पिछले part one, part two, part three, part four video को काफ़ी अच्छा सपोर्ट किया है और काफ़ी अच्छा कमेंट बॉक्स किए हैं, यानी कि उसमें लाइक वगैरह सभी अच्छे आए हैं, कमेंट में सभी लोग आंसर दिए हैं, मतलब पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं, ठीक है। पढ़ाई आप सभी का बेहतर है, तो आप सभी के लिए कहूँगा सिलेक्शन ज़रूर लेना, अच्छे से तैयारी करना। अगर जो लोग hostel warden, labour inspector, SI exam, साथ ही मंडी निरीक्षक का क्लास हो चुका है, पूरा ख़त्म हो चुका है ना। अब देखिए बहुत सारे कौन कौन से वैकेंसी आना बाकी है, तो देखिए अभी हॉस्टल वार्डन जो पाँच सौ पद निकला था उसमें उसको अभी तो निलंबित कर दिया गया है, फिलहाल वो सात या आठ सौ के बीच पोस्ट आने वाला है। उसी प्रकार लेबर इंस्पेक्टर के चौंतीस पद है, शिक्षक भर्ती का आपका बारह हज़ार चार सौ नवासी पद है। उसी प्रकार IT का, आईटीआई का आपका जो तीन सौ छियासठ पदों पर हुआ तो उसको बढ़ाकर अभी नौ सौ बीस पद कर दिया गया है। उसी प्रकार फॉरेस्ट गार्ड का भी चौदह सौ से ऊपर वैकेंसी आया है, बहुत सारी वैकेंसी निकल कर आया है ना। आप लोग जाइएगा, सभी का फॉर्म आप डेट दे दिए गए, आप जाके फॉर्म भर सकते हैं। और जो भी आप VYAPAM पीएससी की तैयारी करना चाहते हैं एक बार कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अगर आप VYAPAM की तैयारी करना चाहते हैं तो VYAPAM लिखिएगा, अगर पीएससी की तैयारी करना चाहते हैं पीएससी का। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है ध्यान में रखना कि अगर आप पीएससी की तैयारी कर लेते हैं तो आपको VYAPAM तैयारी इजीली हो जाएगा। और हमारे चैनल पर बिल्कुल VYAPAM और पीएससी की क्लास ही कराया जा रहा था, ना कि अन्यथा क्लासेस, ठीक है। तो आप लोग डेली अगर क्लास करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही, आप सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।